नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे और आप एन बी सी चौबीस देख रहे हैं। बिहारी मजदूरों की जिस तरह से जम्मू कश्मीर में निर्मम हत्या कर दी गई थी आतंकवादियों के द्वारा, अब बिहार की राजधानी पटना में जो युवा हैं वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का पुतला दहन कर रहे हैं और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। उनका मांग है कि कल ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप होने वाला है, वो विश्व कप पाकिस्तान के साथ ना हो, पाकिस्तान के साथ हमारा कोई संबंध ना हो। देखिए क्या कुछ कह रहे हैं पटना के युवा।
जिस तरह से कल ट्वेंटी ट्वेंटी जो वर्ल्ड कप होने वाला है, विश्व कप, पाकिस्तान के साथ, हम नहीं चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ कोई रिश्ता रहे। जो हमारे देश में आतंकवादी के द्वारा जो गोलीबारी श्रीनगर और जम्मू कश्मीर में जो हो रहा है, हम चाहते हैं भारत सरकार के जल्द से जल्द मैच जो है twenty twenty world cup cancel होना चाहिए और हमारी सेना के फुल छूट मिलना चाहिए कि पाकिस्तान में फुल हमला होना चाहिए। जिस तरह से हमारे सेना के साथ अत्याचार हो रहा है, गोलीबारी हो रहा है, पाकिस्तान कभी सुधरे वाला नहीं है। पाकिस्तान कभी आतंकवाद को बढ़ावा देता है, एक तरफ मैच करवाता है। हमको ईंट के जवाब ईंट के मिलना चाहिए, पाकिस्तान में घुस के मरना चाहिए, फुल फुल हमारे सेना को छूट मिलना चाहिए।
आज क्या कर रहे हैं आप?
आज हम पाकिस्तान का झंडा और वहाँ के प्रधानमंत्री का जलाकर विरोध जताए हैं और मैच कैंसिल कराने के हम लोग मांग किए भारत सरकार से।
नाम बताइए।
अनिल सनी, भारतीय जनता पार्टी प्रदेश मीडिया प्रभारी।
पाकिस्तान हाय हाय, कश्मीर में हिंदुओं पर हमला बंद करो, कश्मीर में हिंदू पर हमला बंद करो, बंद करो बंद करो, कश्मीर में हिंदू पर हमला बंद करो, बंद करो बंद करो। पाकिस्तान हाय हाय, पाकिस्तान हाय हाय, कश्मीर में हिंदुओं पर हमला बंद करो, भारत पाकिस्तान का मैच रद्द करो, भारत पाकिस्तान का मैच रद्द करो।
तो सुना आपने, साफ तौर पर पटना की युवा हैं कारगिल चौक पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का पुतला दहन किए और साथ ही साथ ये बात कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान से अब हमारा कोई रिश्ता नाता नहीं रहे। जिस तरह से बिहारी मजदूरों की हत्या कर दी गई, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका बदला ले, ईंट का जवाब पत्थर से दे। हम चाहते हैं कि बिहारी मजदूरों की जो हत्या हुई है उसका बदला भी जल्द से जल्द लिया जाए और पाकिस्तान के साथ हमारा कोई रिश्ता ना रहे। साफ तौर पर पटना के युवा हैं वो कह रहे हैं कि वो नहीं चाहते हैं कि कल का मैच हो, ट्वेंटी ट्वेंटी विश्व कप जो है वो पाकिस्तान के साथ ना हो, पाकिस्तान के साथ हमारा कोई संबंध ना रहे और इंडिया पाकिस्तान का कभी मैच हो ही नहीं। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे एन बी सी चौबीस।